रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने जब 24 फरवरी को यूक्रेन के खिलाफ युद्ध की घोषणा की थी तो दुनिया में किसी ने ये नहीं सोचा था कि ये लड़ाई 100 दिन का आंकड़ा छुएगी। इस बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा है कि युद्ध में हर दिन 60 से 100 यूक्रेनी सैनिक अपनी जान गंवा देते हैं और करीब 500 सैनिक घायल हो जाते हैं। ज़ेलेंस्की ने ये बात बुधवार को अमेरिका के न्यूज़मैक्स को दिए एक इंटरव्यू में कही। उन्होंने कहा कि सबसे खराब हालात यूक्रेन के डोनेट्स्क और लुहांस्क में हैं। ज़ेलेंस्की ने कहा है कि दुनिया अभी भी पुतिन पर पूरी तरह से प्रतिबंध लागू नहीं कर पाई है। युद्ध शुरू करना एक कमजोरी है और पुतिन पहले ही दिखा चुके हैं कि वो एक कमजोर पॉलिटिशियन हैं। ज़ेलेंस्की ने कहा कि युद्ध के मैदान से जो खबरें आ रही हैं उससे पता चलता है कि रूस को भी काफी नुकसान हो रहा है। लगातार जारी घमासान युद्ध के बीच यूक्रेन ने दावा किया है कि उसने अभी तक रूस के 30,700 सैनिकों को मार गिराया है। यूक्रेन के विदेश मंत्रालय के 1 जून के ट्वीट के मुताबिक रूस को युद्ध में अब तक जो नुकसान हुआ है उसमें 208 एयरक्राफ्ट, 175 हेलीकॉप्टर, 1361 tank, 519 UAV operational, 49 special equipment, 3343 बख्तरबंद गाड़ियां, 659 आर्टिलरी सिस्टम, 2290 वाहन और फ्यूल टैंक के अलावा और भी कई चीजों का भारी नुकसान उठाना पड़ा है। ये जानकारी ट्वीट से मिली है। इसकी आधिकारिक तौर पर पुष्टि का फिलहाल कोई और तरीका नहीं है। जो भी हो, लेकिन इस युद्ध के दौरान कई खौफनाक मंजर हमें देखने को मिले हैं। युद्ध केवल सेनाओं के बीच हो तब भी हमें कुछ समझ आता, लेकिन हमेशा ही आम जनता युद्ध में पिसती नजर आती है और ऐसा ही इस युद्ध में भी देखने को मिला। रोते बिलखते बच्चे देखे, उनके माता पिता देखे। कई बच्चों को बचाने के लिए उनके पेरेंट्स ने उनकी पीठ पर एड्रेस लिखकर यूक्रेन के बाहर अपने रिश्तेदारों के पास भेज दिया और खुद अपने बुजुर्ग माँ बाप के साथ रहे। सिर्फ सैन्य ठिकानों को नहीं बल्कि रिहायशी इलाकों को बर्बाद होते देखा, लोगों के घर बार को उजड़ते देखा।
सैनिकों को अपने परिवार वालों से आखिरी विदाई लेते देखा। कुल मिलाकर इन दो देशों के युद्ध का असर तो पूरी दुनिया पर पड़ रहा है। खुद रूस पर अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कई प्रतिबंध लगाए। युद्ध और प्रतिबंधों की वजह से खाने पीने का सामान हो या तेल, हर चीज के दाम बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि उनकी ठीक से सप्लाई नहीं है, या अगर हो रही है तो महंगे दाम पर, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में कच्चे तेल के दाम बढ़ गए हैं, या कुछ चीज़ों का एक्सपोर्ट तो कुछ चीज़ों का इंपोर्ट बंद हो गया है। मतलब ये कि घर की गाड़ी से लेकर बाहर की गाड़ी चलानी भी आसान नहीं रह गई है। आइए भारत की बात कर लेते हैं। कुछ रिपोर्ट्स बताती हैं कि डॉलर की तुलना में रुपए में भी तेज गिरावट दर्ज की गई है। 24 फरवरी को एक डॉलर की कीमत 75.3 रुपए थी, जो 4% गिरकर वर्तमान में 77.5 रुपए से ज्यादा हो गया है। कमजोर रुपए ने इंपोर्ट पर असर डाला और उसे महंगा बना दिया। कुछ जरूरी चीजों के एक्सपोर्ट पर प्रधानमंत्री मोदी ने प्रतिबंध लगाया है, जैसे गेहूं। रूस और यूक्रेन भी दुनिया में गेहूं के बड़े एक्सपोर्टर रहे हैं, लेकिन युद्ध के कारण यूक्रेन के हालात खराब हैं और रूस पर अमेरिका और अन्य देशों ने प्रतिबंध लगा रखे हैं। भारत ने चीनी के एक्सपोर्ट पर भी आंशिक प्रतिबंध लगाया है। चावल पर भी ज़रूरत के हिसाब से फैसला लिया जा सकता है। और ये सब मोदी सरकार इसलिए कर रही है ताकि देश की खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। लेकिन युद्ध के कारण घरेलू बाजार में बढ़ते दाम का असर तो आम आदमी पर ही पड़ रहा है। इसलिए सभी चाहते हैं कि जल्द से जल्द ये युद्ध खत्म हो और पूरी दुनिया राहत की सांस ले, क्योंकि युद्ध कभी किसी परेशानी का हल नहीं होता।